Hello everyone, today I would like to tell you how to recall important daily used phrase for spoken, right? इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कुछ फ्रेज होता है जो बोलने में काम आता है तो फर्स्ट फ्रेज है आपके सामने स्क्रीन पे ड्रिप्स एंड ड्रैप्स जिसका मतलब छोटी सी गुजारिस नेक्स्ट है फ्रियर्ड अप्टेस प्रिक्षा की घड़ी, right? यह वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं जो वीडियो डालू आपके मुवाइल पे हमेशा जाता रहे है अर्ली लाइफ प्रादमभिक जीवन सप्लाई यूमर हसी छुटवाना राइट पार्टनर ऑफ जोग एंड हैपिनेश शुक दुख का साथी को इंगलिज में करते हैं पार्टनर ऑफ जोग एंड हैपिनेश आप्टर एजुकेशन शिक्षा के बाद शिक्षा के बाद फैंसी कलपना करनाक राइक नेक्स्ट रह hypocrite पकंडी विफोर आल सबके सामने विफोर आल सबके सामने इन द कमपनी आप साथ में या संगत में समवाट कुछ कुछ अल अलोन बिल्कुल अकेला राइट नोट अली दिस इतना ही नही नहीं नेक्स एस्टेंड और हीज और लेक्स अपने परोपर खरा होना सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल ओनलाइन इंग्लिश स्कूलिंग प्लेर स्वाम नेक्स्ट है इन द आवर ओफ नीड अफ सक्ता के समय में राइट अफ सक्ता के समय में इन द आवर अपनी नो क्वेस्टन अपियर्स कोई सवाल ही पैदा नहीं होता एज टाइम पास्द आउं जैसे जैसे समय बीतता गया नेक्स्ट पुट अप्दा क्वेस्टन प्रस्न पूछन या प्रस्न रखना नेक्स्ट है इन दिस वे इस परकार सिंपल फूड रूखा सूखा भोजन राइट शेंपल फूड रूखा सूखा भोजन टियर्स बॉष्ट आउट आप आशू निकलाना टियर्स बॉष्ट आउट आउट आप आशू निकलाना चाल्डिस क्वेस्टन बच्चो वाले प्रस्न इन एवरी पॉसिवल वे हर संभव तरीके से इप यू लाइक दिस वीडियो देन सब्सक्राइब माइ यूट चानल ओनलान इंग्लिसस कुलीं प्लेट वाले प्रस्न